हकीकत में यहां हर सिम्त अंधेरे ही अंधेरे हैं मगर ख्वाबों के आंगन में उजाले मुस्कुराते हैं तमन्ना कामियाबी की अगर हे तो चलो उठो नहों गर होंसला तो फिर इरादे लड़ खड़ाते हैं नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका कर्मन्न एकडमी के इस यूट्यूब चैनल पर अगर मेरी वॉइस आप तक प्रोपर आप आ रही हो तो एक बार कमेंट करके बताएं सभी को जैहिन राम राम 28 लोग यहां पर हमारे सांद जुड़े हुए हैं एक बार आप वीडियो को शेयर कर दें और लाइक कर दें अपने दोस्तों तक इसे शेयर करें ताकि वो भी हमारे सांद जुड़ सकें जैहिन सुमित रानी सुरिवन सी दीपेस्तमोलिया चलिए 42 लोगों की संख्या हो चुकी है नीरज महर रविंद्र सिसोधिया सभी का स्वागत है सभी का स्वाग टोटल टाइप्स यहां पर हम कवर करेंगे सभी कोश्चन्स को देखेंगे टॉप 50 कोश्चन्स जो एक्जाम में आ सकते हैं उनको हमने यहां पर लिया है 64 लोगों की संख्या हो चुकी है जल्दी से शेयर कीजिए फिर हम क्लास को सुरू करते हैं सभी को जैहिन जैश्री राम जैभीम चलिए जैलंकेस जी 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 चलिए जैश्री महाकाल शुरूबात करते हैं आज के motivational quote के साथ शेयर कर दीजिए और like कर दीजिए जैए एक बार केवल खड़े होकर पानी को ताक्ते रहने से आप नदी को पार नहीं कर सकते यह कहना था अधर्णी श्री रविंदरनाजी टेगोर का तो बिल्कुल सही बात है अगर आप खड़े रहेंगे नदी को ताकते रहेंगे और अगर उस पार जाना है तो उसको ताकते रहने से आप उस पार नहीं जा सकते आपको effort तो लगाना ही पड़ेगा मेरा दोस्त प्रियास तो करना ही पड़ेगा चलिए जी सुनील जाटव जी स्वागत है आपका बैयासी लोगों की संख्या हो चुकी है सभी का स्वागत है चलिए सबसे पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर पहले थोड़ा समय सवाल में बैसिक बताऊंगा शुरुआत में मैंने बैसिक सवाल लिये हुए है ताकि आपको जगरवद्दी व्याज का बैसिक पता चले कैसे चीजों को हम हैंडल करते हैं यहां पर किस प्रकार के सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं सभी टाइप के कोश्चंस में करवाऊंगा है न चलिए जी हाँ क्लास में लगा है यह कोश्टर थेंक्यू नितेस थेंक्यू बानवे लोग हो चुके हैं जल्दी से संख्या सो पर पहुंचाईए पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर हाज़िर होगा जल्दी से उदासियों की वज़े तो बहुत है जिन्दगी में बेवज़े खुष रहने का मजा ही कुछ और है बड़ी शांदार बात लिखी यहां पर योगेश्में वेरी गुड़ सर आप 2016 के कब से करोगे भाई जितना जो पढ़ा रहा हूं वो पढ़ लो अभी सभी चीज़ें होगी है ना पहले कंप्लीट चेप्टर पढ़ लो उसके बाद कोश्चन लगाएंगे हैं चलिए सबसे पहला सवाल यहां पर आपके स्क्रीन पर कि 7500 रूपे की रासी पर 4 प्रतीशत की दर से दो वर्सों में चक्रवद्धी ब्याज क्या होगा तो पहले तो हम यह समझ लें कि चक्रवद्धी ब्याज है क्या इससे पिछले वीडियो लेक्चर में हमने साधरन ब्याज की यहां पर बात की थी दोस्तों तो साधरन ब्याज और चक्रवद्धी ब्य राशी लेते हैं या फिर ज्यादा भी लें तो वो जो राशी एक्स्रा हमें मिलती है उदार देने के बदले में वो क्या किलाता है ब्याज किलाता दोस्तों अब साधरेन ब्याज का ऐसा रहता है कि मान लिया 10% की इंट्रेस्ट पर आपने ब्याज दिया जितने भी रूपे दिये हैं तो पहले साल भी सो रूपया ब्याज मिलेगा दूसरे साल भी सो ही मिलेगा और तीसरे साल भी कितना मिलेगा सो ही मिलेगा यह हमें सिखाता है कौन साधरेन ब्याज लेकिन चक्रवद्धी ब्याज आपको क्या सिखाता है ध्यान से देखना चक्रवद्धी ब्याज ये कहता है कि आपने अगर 1000 रुपे दिये हैं दोस्तों अगर आपने 1000 रुपे दिये हैं और 1000 रुपे 10% की धर पर दे रखें तो पहले साल तो आपको 1000 का 10% 100 रुपे ब्याज मिलेगा लेकिन अगले साल जो जो व्याज मिलेगा वह व्याज मिलेगा एक हजार सो रूपे जोड़ करें टोटल 1100 का 10 परसेंट मतलब अगले साल 1100 को 10% कितना मिलेगा 110 तो इस तरह यह ब्याज मुलधन में जुड़ता जाता है और नया वाला जो मिस्रधन है वो हमारा किसका काम करने लगता है मुलधन का काम करने लगता है बस यही है चक्रवद्धी ब्याज गाउं में जो राशी ब्याज पर दी जाती है वो चक्रवद्धी ब्याज पर ही दी जाती है आपको अच्छे से पता होग बेग्राउंड यहां पर हमने चेंज किया है वीडियो का कैसा लग रहा है सभी को कमेंट करके जरूर बताएं ने तो चेंज कर देंगे कल से वापस पुराना वाला ले आएंगे ठीक है थोड़ा सा आँखों को हो सकता है आराम दे चीजें ज्यादा अच्छी दिखेगी इस ठीक है तो चक्रवद्धी ब्याज में ब्याज पर भी क्या बनता है ब्याज बनता है अगर कोई व्यक्ति किसी से उधार धन लेता है तो एक साल के बाद हिसाब कर लेता है रुपे में ब्याज भी जुड़ जाता है अगर वो धन नहीं लोटा रहा है तो वह ब्याज है उसी पर क्या बनता है दोस्तों भ्याज बनता है चलिए सभी आंसर बता रहे हैं यहां पर बहुत बढ़ी है अब देखें यहां पर आप चलिए ठीक है मायन ठीक है एक मिट रुक ना ज़रा चलिए वोड़ खाली हो चुका है हमरा यहां पर 112 लोगों की संक्या हो चुकी है सभी का बहुत स्वागत है अब देखो यहां पर वो बोल रहा है बड़े प्यार से की चीजें वहां हम परसेंटेज से करेंगे और जहां पर परसेंटेज का फ्रेक्शन बना करके चीजें असान होगी वहां पर हम किस से करेंगे दोस्तों फ्रेक्शन से करेंगे अब देखो यहां पर आप ध्यान रखना अगर आपको दो साल के व्याज का बोले वह बड़ा व पर A आएगा फिर B क्या है तो B का वापस से हम यह जो A आया ना जितना भी ब्याज निकला वो A का अगर हम 4% निकालेंगे तो वो क्या आएगा B आएगा अभी समझोगे आप सवाल को सब समझ में आएगा भी आगे समझाने पर तो 2 साल का अगर दिया है तो हम क्या कर देंगे 2A plus B, यही concept आपको अपनाना है, सवाल जल्दी हो जाएंगे आपसे, ठीक है, उसके बाद हम बात करें दोस्तों, यहाँ पर 3 साल की, कितने साल की बात करें दोस्तों, 3 साल की अगर हम बात करें, तो 3 साल में आपको formula अपनाना है, 3A plus 3B plus C, तो यहाँ पर A क्या है, तो A दी ग कहीं हमें 4 साल का भी यूज करना पड़ता है, तो 4 साल का जो होगा, वो होगा आपका 4A plus 6B plus 4C plus D, तो यह आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ठीक है, तो इसका screenshot ले लो जरा आप, चड़िए, अब यहाँ पर इस सवाल को हम solve करते हैं, देखना जरा ध्यान से, टोटल रु होगे, तो आपका formula है 2A plus क्या B, दोस्तों, तो A क्या है आपका, A जो है, वो है, वो है, पिचतर सो का कितना परसेंट, 4%, कितना परसेंट, दोस्तों, 4%, पिचतर सो का 4% निकाल होगे, तो 4 बटे 100, 2 0 से 2 0 cancel, मतलम यहाँ पर कितना हो जाएगा आपका 300, तो A जो है, वो 300 है, B जो है, वो 300 जो आया, उसका अब आपको 4% निकालना है, 300 का अगर आप 4% निकालोगे, 2 0 से 2 0 cancel हो गया, 4 3 यह कितना हो गया, 12, अब A आपका आगया 300, B आपका आगया कितना 12, तब आप करेंगे 2 गुणा, A मतलब 300, और B कितना है 12, 300 का गुणा करोगे 600, 600 और 12 को जोड़ होगे, कितना आएगा, 612, तो यह आपका क्या होगा, टोटल, ब्याज होगा यहाँ पर, ठीक है, यह होगा आपका टोटल ब्याज, अगर उसने पूछ लिया मिसरधन क्या होगा, तो 612 में आप किसको जोड़ देंगे, 75 को एड़ कर देंगे, तो आपका क्या जाएगा, य हम सवाल को अपने हिसाफ से अंडल कर लेंगे, दो साल के लिए उसने ब्याज पर दिया, यह पहला साल और यह दूसरा साल, देखना ध्यान से, पहले साल हमें 4% ब्याज मिलेगा, दूसरे साल भी कितने परसेंट मिलेगा, 4%, लेकिन मेरे दोस्त, मेरे मित्र यह है, यहाँ पर चक्रवध्धी ब्याज है, कौन सा ब्याज है, चक्रवध्धी ब्याज, तो चक्रवध्धी ब्याज में पीछे जो ब्याज मिल चुका है, उस पर भी क्या मिलता है, ब्याज मिलता है, तो पहले साल 4%, दूसरे साल 4%, तो मिल गया, लेकिन इस 4% का भी 4% मिलेगा, तो 4 का 4% निकालोगे आप, तो कितना हो जाएगा 0.16% यह ध्यान दखना टोटल ब्याज कितना मिला 4 और 48 और 0.16 मतलब 8.16% आपको ब्याज मिल रहा है किस पर मिल रहा है 75-100 पर मतलब 75-100 का आप कितना निकालोगे 8.16% तो यह बटे में 100 आएगा यहाँ पर 0 लगेंगे, फिर आप काटोगे तो आपका अंसर आएगा ठीके, उसके बाद मैं दूसरी बात करूँ दूसरा तरीका क्या है तो दूसरा तरीका यह है मेरे दोस्त कि 45-100 रुपय आपने लिए, 4% कि दर पर लिए आप direct मिसरधन यहाँ पर निकाल लो पेले साल 104 बटे 100 हो जाएगा दूसरे साल भी क्या होगा 104 बटे 100 होगा दोस्तों दूसरे साल भी क्या होगा यहाँ पर 104 बटे 100 होगा फिर इसको cancel करने पर मिसरधन आएगा और उसमें से आपको वापस कितना माइनस करना पड़ेगा 95-100 को माइनस करना पड़ेगा एसे भी आप यहाँ से आंसर ले आ सकते हैं वैसे मैंना आंसर बता दिया, ठीक है चलिए, उसके बाद तीसरा तरीका क्या होगा तो तीसरा तरीका यही होगा इसी में आप परसेंटी निकाल करके लिख लें यहाँ पर देखें जरा तीसरे तरीके में आप क्या करेंगे यह पहले साल का ब्याज, यह दूसरे साल का ब्याज पहले साल कितना परसेंट मिल रहा है 4% तो 75-100 का आप कितना परसेंट निकाल लेंगे तो पहले साल 300, दूसरे साल 300, और ये 12 एक्ष्रा, तो टोटल कितना हो जाएगा 612, तो एक तरीका ये हो सकता है, तो सभी तरीकों से आपको करना है दोस्तों, ध्यान रखना आप, ये देखो, इसको A मान लिया, और ये भी हो गया A, जो सेकंड ब्याज आया, इसको B मान लिय तो ये हो जाएगा आपका 2A प्लस क्या B, तो ये आपका अंसर रहेगा, हमें सा 2A प्लस B रिकाल लेना आपको, चलिए दूसरे सवाल पर चलते हैं, दूसरे सवाल पर चलते हैं, देखते हैं, भई क्या होता है, इसका अंसर बताएं, जर आप, 5% ब्याज की चक्रवद्ध चलिए पढ़ने पर ध्यान दे आप comment box में बात करने पर कम ध्यान दे जरा इसका अंसर बता दो जल्दी से आप जल्दी comment करो दो साल का ही ब्याज पूछा है दो साल का ब्याज अगर वो पूछ रहा है बड़े प्यार से आपसे बहुत महबबस से पूछ रहा है तो आपका अंसर यहाँ पर क्या होगा 2A प्लस B ही होगा बोले सर ए क्या है तो A है मेरे मित्र 63-100 का कितना परसेंट 5% 63-100 का आप 5% निकालोगे तो कितना निकलेगा यह 65-35, 315 निकलेगा उसके बाद यह B क्या है तो 315 का कितना परसेंट है मेरे मित्र यह 5% है तो 5-100 हो जाएगा इस कैस में गुणा करेंगे 5-25, 2-5, 2-7, 5-3 कितना हो गया 15, 15, 15 कितना हो गया 75 2A प्लस B निकालना है तो 2 गुणा A अपना कितना हो गया 315 प्लस B हो गया 15.5 कितना 75 बी कितना हो गया 15.75 यह हो गया टोटल यहां पर 630 प्लस 15.75 वो तो आप से धन पूछ रहा है कि धन कितना हो जाएगा तो 600 रुपे पहले धन था हमारे पास 630 रुपे ब्याज बना फिर 15.75 रुपे ब्याज हमें एक्ष्टा मिला तो 0.75 यह हो गया 5, 3 और 1 कितना हो गया 4, 6 और 3 कितना हो गया 9 और यह हो गया 6, तो 6945.75 अगर निकट देखें तो यह किसके निकट है 694 6 के निकट मतलब आंसर होगा यहां पर हमारा ओप्सन नंबर कौन सा ए होगा जिनने भी सी बताया बड़ा बुरा लगा मझे सी के से बता रहे हो भाई आप सी नहीं बताना है ना तो 2A प्लस B यह फॉर्मूला आपको लगाना है आसानी से आप 2 साल का ब्याज निकाल लेगे ठीक है चलिए चलिए तो यहां पर आपका अंसर क्या होगा 6,946 अगला खुबसुरस सवाल आपकी स्क्रीन पर पहतरीन सवाल जोती रूपे 50,000 का निवेश 5 प्रती सत्प्रती वर्ष चक्रवधी ब्याज पर 2 वर्ष के लिए करती है दूसरे वर्ष के अंत में उसके क्रेडिट में पड़ी रा आपके शेयर करने से हमें होंशला मिलता है बस उस होंशले की ही जरुवत है कुछ तुम चलो कुछ हम चलेंगे मंजिल तक पहुच जाएंगे चलिए चलिए जल्दी से इस कांसर बताओ भई गुडिवनिंग सारू गुडिवनिंग देख लिया भई हमने चलिए कितनी राशी लिए उसने 50,000 रुपे की राशी लिए फिर से दो साल की बात कर रहा है तो कोई दिक्कत ही नहीं है अगर वो दो साल की बात कर रहा है पांच प्रतिशत प्रतिवर्शक्रवद्दी ब्याज की दर से तो हमारा फॉर्मुला होगा क्या 2a प्लस भी यह नहीं है यह तरीका है ना ध्यान रखना ठीक है अब 2A प्लस B होगा मतलब पहले साल दो गुणा भाई यहां पर कितना बनेगा कितना परसेंट है पंच है और प्लस B होगा इस पचीस सो का पंच परसेंट परसेंट कितना होगा एक सो पचीस और हमारे पास रासी पहले से कितनी है तो पचास हजार प्लस यहांपर हम कितना जोड़ेंगे इसमें पांच हजार औरrets 125 को जोड़ेंगे तो इतनी रासी हमारे पास होगी, चलिए सभी का सही आ रहा है, very good, इसे आप जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, यह 55,100, 25, option number A आपका क्या होगा, यहां पर, right answer होगा, दोस्तों, option number A क्या होगा, right answer होगा, ध्यान रखना इस तरीके से आप मत करना सवाल को, बहुत जादा rarely condition मे बहुत जादा जरूरत पड़ती, calculation तो करना ही पड़ेगा आपको, चाहे आप यह तरीके अपना है, या फिर यह कहीं न कहीं आप से calculation मांगता है, चलिए सभी का A आया, बहुत खुसी है, मुझे, बहुत शांदार, बहुत बढ़िया, चलिए, रंग तो और भी है, सबीर प क्या होगा सरल सवाल, सर मेरी क्लास पीछे चल रही, पीछे देख लो भई, पीछे चल ले तो क्या दिक कर, खूबसूरत और सरल सवाल आपकी स्क्रीन पर तीन साल की वो बात कर रहा है, रुपे दे रखें, विचारे ने कितने 16,000 रुपे, मेरे मित्र अगर तीन साल की बा क्या होगा, सी होगा, यह आपको ध्यान रखना है, यह के से बना, यह बना है बिलकुल बैसिक से, कि पहले साल मिलेगा कितने परसेंट, 5% दूसरे साल 5%, फिर 5 का 5 निकालेंगे, तो इस तरीके से यह बनाया थी, कि 16,000 का कितना परसेंट, धर से बोल रहा है, 5% से 3 है, तो 3 इंटू A होता है, दी गई रासी का जितना परसेंट उसने दिया, 16,000 का 5% निकालोगे, कितना निकलेंगा, 800, प्लस 3 गुणा B होता है, जो A आया, उसका 5%, 800 का 5% निकलोगे, निकलेंगा, 40, फिर C होता है, जो B आया है, उसका 5%, 40 का 5% निकलोगे, निकलेंगा, 2, तो यह हो दिल खुस कर दिया तुमने सब ने, बिलकुल शांदार जवाब यहाँ पर, तो 2522 अपना क्या होगा दोस्त, आंशर होगा, सवालों के नीचे लिख लेना, परिक्षा में नहीं आते हैं, इतने सरल सवाल नहीं आएंगे हैं, rate भी 5% यह तो किसमत की बात है की दे दे मैं समझाने के लिए सलल सवाल ले रहा हूँ अभी आगे तरीके वाले questions भी आएंगे अगर आपके फंडे clear हैं तरीके अगर आपको आते हैं करने के सवालों को तो कैसी भी rate उसने दे दी आप answer ले आएंगे सही करके आएंगे उसको 157 लोगों की संक्या है सभी का स्वागत है दिल खुश कर दिया तुम सब लोगों ने सभी का सही है very good very good बहुत शांदार बहुत शांदार अब जो भी पहले बताएगा पहले 5 लोगों के नाम लूँगा मैं सही बताने वालूँग इस बार उसने ब्याज दे रखा मेरे मित्र क्या दे रखा है ब्याज दे रखा है इस बार उसने क्या दे रखा है ब्याज और आपसे राशी पूछ रहा है जल्दी से बता दो क्या राशी होगी जल्दी बताओ भाई 161 लोगों की संक्या शेयर करें जरा वीडियो को आप और लाइक यहां पर बहुत कम है, एक सो एक सट लोग देख रहे हैं, और लाइक कितने कम, ऐसा क्यों भई, पसंद नहीं आ रहा आपको वीडियो, डिसलाइक वाले तो अपना काम करके चले गए, आप भी अपना काम करो भई, जो डिसलाइक कर रहे हैं, वो तो बराब बर अपना काम करने, टाइम पर आकर के वीडियो को डिसलाइक करके चले याथ, चलिए इस का अंसर बताओ, 16, 16, 16, चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत शानदार, अब देखो, दो साल के लिए दिया है, बहुत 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 बहु दो अंग छोड़के मैं क्या लगा दूँगा यहां पर पॉइंट लगा दूँगा इस तरीके से इसको करना है अब देखो पॉइंट टू-फाइप परसेंट होगे तो पांच और पांच दस दसमलो दो-पांच परसेंट आपका क्या बना ब्याज बना टोटल यही उसने दे 64 बटे 10 दसमलो दो-पांच लेकिन आपको तो 100 निकालना है तो 100 का गुणा इदर कर दो और 100 का गुणा इदर यहां से जो बिंदिया हटाई ही तो दो बार यह बिंदिया यहां पर चमकेगी इसे 25 से कैंसिल करेंगे 400 बार इसे आप 25 से कैंसिल करेंगे तो 41 बार होगा 41 से यह cancel होगा कितनी बार चार बार चार सो और चार का कुणा करोगे तो आंसर कितना आएगा 16 कितना आएगा यहाँ पर आंसर 1600 आएगा ठीक है तो जिनने भी 1600 बताया सभी का सही है very good बहुत शांदा अब एक तरीका और समझ लो यहाँ पर यह तो percentage वाली method से हमने किया fraction वाली method से भी बता देता हूं क्योंकि बहुत जगें fraction method का भी यूज करेंगे fraction method से कैसे answer निकालेंगे अगर हम निकालना चाहें समझना ध्यान से ना समझना fraction method से इसे कैसे solve किया जाता अब भाई उसने 5% क्या दिया 5% की rate दिये 5% को fraction में चैन करेंगे तो 5-100 मतलब कितना हो जाएगा एक बटे 20 हो जाएगा तो यहाँ पर आपकी मूल रकम जो है वो 20 है और एक के हिसाप से उस पर वी आज मिल रहा है अपको ठीक है एक बढ़ेगा मतलब हगा हो जाएगा पिर अगले बढ़ेगा अब तो करे लिए अरो गदा भी किटनी हो गई 400 अब उसनें ब्याद दे रखा कितना और 내용 scoka मुछ लाए चार सो यूनिट ये platform चार सो यूनिट ऒड़ी है अब व्याज है ब्याज बनेगा 20 साल गान ब्याज होता है कर दो साल का हूट में यह वहाज प्लस या प्लस इव तो यह A हो गया 20, फिर B क्या हो गया 20 का एक बटे 20, मतलब यह कितना हो गया 1 हो गया, यहाँ पर ब्याज कितना बनेगा 2 गुणा 20 धन 1, 20 दुना 40 हो रहे कितना बनेगा ब्याज 41, तो चक्रवधी ब्याज यहाँ पर कितना बन रहा है, 41 बन रहा है और वही रूपे में कितना दे रखा है 164 दे रखा है तो एक बराबर हो जाएगा 164 बटे एक तालीस लेकिन राश्षी हमने कितनी मानी 140 मानी सोरी 400 मानी तो 400 बराबर हो जाएगा इससे ये कैंसिल 4 बार है न तो 4 गुणा 400 कितना आ जाएगा 16 ये fraction method भी आपके काम आईगी आगे ठीक है चलिए जिसका कोई नहीं होता उसका एक होता जी हां तो फ्रेक्शन method भी बहुत काम आने वाली आगे इस method को याद रखना मेरे दोस मेंने क्या किया इसको एक बटे 20 में बदला दो साल का बोला तो इसक्वार करके 400 यूनिट रासी मान ली अब एक बटे 20 में बदला तो 2A प्लस B दो साल का ब्याज यही तो बनता है और 2A 400 का एक बटे 20 आप निकालो देखो 5% निकालो 400 का या एक तोड़ी देर के लिए रख लेना बस फिर वहां पर जहां भी काम आईगा वहां धीर समय से निकाल लेंगे और वापस बोलनेंगे जा जाके बेड़ जाओंगे ठीक है चलिए अगला खुबसूरत सवाल आपकी स्क्रीन पर पहतरीन और शांदार सवाल आप सभी खूबसू एक धन रासी उसने दिया है 4 परसेंट 4 परसेंट दर से अगर 4 परसेंट की दर है तो इसका फ्रेक्शन होगा 4 बटे 100 मतलब कितना होगा 1 बटे 25 होगा ठीक है कितने साल का बोला 2 साल का तो 25 का स्क्वाइर कलो आप आपने मानली रासी कितनी है 625 है दो साल का बोलेगा तो ब्याज कितना बनेगा मेरे दोस्त ब्याज बनेगा 2A प्लस B ये ब्याज बनेगा ए क्या होता है बोले सर ए जो होता है वो होता है दी गई जो आप दिन रासी मानी उस रासी का कितना एक बटे 25 तो ये कितना हो गया 25 बी क्या होता है बोले सर बी जो ब्याज आया ना उसका ए 625 पर, तो टोटल धन कितना हो गया आपका 625 प्लस 51 और इसी के बराबर में कितना दे रखा, हुसने 322 दे रखा है, अगर इनको जोड़ोंगे तो ये 6, ये साथ, और ये 676 बराबर कितना हो गया 1352, लेकिन वो बोल रहा है कि धनराशी कितनी है तो धनराशी हमने कितनी मानी Czy 625 मानी तो एक बराबर हो जाएगा 1352 बटे कितना 676 और 625 बराबर 625 का गुणा इधर 625 का गुणा इधर करेंगे इससे एक एंसिल होगा दो बार 625 दुना कितना होगा 1250 होगा तो ये आपकी धनराशी होगी option number A जिनने भी A बताया बिल्कुल सही उनका बिल्कुल सही राध खान 1250 अभिशेक वर्मा 1250 नितु वर्मा सुभं प्रजापती गंगाराम अहिरवार मनीश बामनिया सब धोका दे सकते हैं पर मेहनत नहीं जी चंदु भाई बिल्कुल मेहनत कभी धोका नहीं देती राहुल याद आओ चलिए जिननने भी A बताया सभी का सहीए दिल समझाधी आपको चलिए तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं कितना हूगत हैं आप्र 1250 हो गया चलिए अगला خूसूरा सवाल आपकी स्क्रीन पर वार्षिक आधार पर लगने वाले चक्रवध्धी ब्याज पर 10 प्रतिशत की वार्षिक दर से चक्रवध्धी ब्याज दो वर्सों में कितनी रासी 12100 रुपे हो जाएगी अगर वार्षिक आधार पर ब्याज लग रहा है चलिए जल्दी से इसका अंसर बताईए सरल सवाल सरल सवाल अगर 10% व्याद से आप राशी दे रहे हैं मान लिया 100% की राशी है वाई percentage से करो या fraction से answer अपना सही आना चीए ठीक है तो पहले साल और दूसरे साल की वो बात कर रहा है अगर 2 साल की वो बात कर रहा है तो हमारा धन जो होता है वो 2A प्लस किसके रूप में बढ़ता है बी के रूप में तो पहले साल दो गुणा 10% 10 हो गया फिर बी 10 का 10% कितना होता है एक मतलब टोटल ब्याज कितना बनेगा 21% बनेगा 100 रूपे की रासी पर 21% ब्याज बन रहा है मतलब 121% हो जाएगी वो रासी मतलब आंसर आपका कितना होगा यहां पर 10,000 होगा आंसर कितना होगा दोस्तों 10,000 ओप्सन नमबर A जिनका भी A आया सभी का सही है तो सरल ही सवाल था आसान सवाल है ठीके भाई 10% की दर से अगर बन रही तो हमें पता है दो साल में ब्याज बनता है 2A प्लस B एक दिया उसने 10,000 होगा दोस्तों 100% 10,000 हो जाएगा वेरी गूड जिनने भी A बताया सभी का सही है बहुत शानदार अगला खुबस्वरा सवाल आपकी स्क्रीन पर देखें जल्दी से इस कांसर बताएं वो बोल रहा है 50,000 का कर्ज साक्षी ने लिया पहले वर्स ब्याज की दर कितने है 5 परसेंट है दूसरे वर्स ब्याज की दर 7% है तथा तीसरे वर्स ब्याज की दर 8% है तीनो वर्सों के अंत में यहां पे धन पूछा है न उसने यह ब्याज अठा दो धन क्या होगा यहाँ पर तीनो बार रेट अलग-अलग दे रखी है इस बार उसने जल्दी से बताएं अब ध्यान रखना जब भी rate of interest अलग-अलग हो आपको क्या करना है सुनना ध्यान से, मान लिया रासी 100% थी, उस पर ही ब्याज बनेगा, उसी पर वो बनेगी, अब रासी मानें क्या यहाँ पर दे रखे उसने कितनी 50,000, 50,000 को 100% अगर हम मानेंगे, तो पहले साल 5% बढ़ रही है, तो हो जाएगी 105 बटे 100, अगले साल टोटल रासी बढ़ेगी कितने परसेंट, 7% तो यह हो जाएगी 107 बटे 100, जब भी ऐसा सवाल आई, आपको इसे ही करना है, फिर बढ़ेगी कितने परसेंट, 8% तो 108 बटे कितना हो जाएगी 100 हो जाएगी, चलिए, बिंदिया से बिंदिया यहाँ पर चमकना खतम, यह दो बिंदिया से वापस यह वाली दो बिंदिया भी क्या हो गई, इनका गुणा करेंगी, इनका गुणा करेंगे, तो आंसर आएगा 6667 यह आपका क्या रहेगा दोस्तों आंसर रहेगा option number C आपका option number C very good very good very good रविन सिसोधिया दीपक वर्मा मोनिका संदीप वर्मा वंदना वर्मा कमलेजबकोरिया सचिन वर्मा राधी का माल भी सरनेट खतम हो गया कोई बात नी बल्देव सिंग जी कल देख लीजिएगा आप बचा के रखा करो नेट नीतु वर्मा आरती मनोरिया किरन सेन तनुजाब बिर्गोदिया very good अगला खुबसूरत सवाल आपके स्क्रीन पर यदी दो वर्सों में साधरन ब्याज की दर मूलधन से 16 प्रतिशत की वर्द्धी होती है तो उसी दर से दो वर्सों में 25,000 रुपे पर अरजित चक्रवद्धी ब्याज क्या होगा जल्दी से इसका अंसर बताओ क्या होगा भाई वो बोल रहा है यदी दो वर्सों में साधरन ब्याज की दर से मूलधन में 16 प्रतिशत की वर्द्धी होती है तो उसी दर से दो वर्सों में 25,000 रुपे पर अरजित चक्रवद्धी ब्याज क्या होगा अब देखो यहां पर वो बड़े प्यार से बोल रहा है आपसे कि दो वर्स में कौन सा ब्याज मेरे दोस्त साधरन ब्याज कितने परसेंट बढ़ गया 16 परसेंट बुले सर 16 परसेंट की वर्द्धी हो जाती उसके मूलधन में जब 2 वर्स में 16 परसेंट बन रहा है तो एक वर्स में कितना बनेगा आट परसेंट ठीट बनेगा मतलब रेट ऑप इंटरस्ट कितनी है और तो दो से भाग लगा लो Cage कितनी आ जाए है अब आट परसेंट जब चकरवद्धी आज की दर है चाहे वह साधरन की हो चाहे चकरवद्धी की तो बही रहेगी भाई ब्याज पर भी क्या मिलता हैं? तो 8% दर है और यह 25,000 की रासी ए, दो साल की वो बहत कर रहा है. तो 25,000 पर दो साल के लिए आप क्या करेंगे यहांपर? 2A plus B. मेरे ब्ले सर ए क्या है? तो A यहांपर आपका क्या होगा? A जो होगा, वो होगा 25,000 का क्तना % ? दोस्त 8% कितना परसेंट होगा 8% होगा काट लो इसे कितना हो जाएगा 2000 पी क्या होगा बले सर बी आपका होगा 2000 का कितना परसेंट 8% इसे कैंसिल कर लो ये लो भाई 8 दूना 16 कितना होगा तो टोटल ब्याज यहाँ पर हो जाएगा 2000 इंटू 2 धन 160 मतलब 4000 धन 160 एक तालिस सो कितना होगा 60 ओप्सन नंबर कौन सा यहाँ पर डी तो ओप्सन नंबर डी हमारा आंसर होगा बड़े ही दुख की बात है किसी का भी आंसर नहीं आया बड़े दुख की बात है चली ओप्सन नंबर डी हमारा आंसर होगा फिर से समझ लें जरा इसको समझाने की जरुवत है देखो जरा ओ गरीबों इदर देख लो इदर 176 लोगों की संख्या एकाथ तो कोई आंसर बताता भाई इसका यदि दो वरसों में साधरन ब्याज की दर से मुल्दन में 16% की वरद्धी हुई है मतलब एक वरस में कितना बड़ा होगा 8% तो rate of interest क्या होगी 8% अब 8% rate of interest आ गई तो उसी धन पर 2 साल का आपको क्या बताना था चक्रुषदी ब्याज बताना था और 2 साल का चक्रुषदी ब्याज होता है 2A प्लस क्या B, A होता है दिये गए धन का उतना परसेंट जितना उसने दिया है B होता है जो A आया उसका उतना परसेंट जितना उसने दिया है A आ गया 2000, 2000 गुना 2 करेंगे 4000, B हो गया 160, तो टूटल कितना हो गया 4160 यहाँ पर हो गया चलिए सर मैंने डी ही लगाया था जी बल्देव सिंग जी अगला खुब्सुरा सवाल एसा ही सवाल दे रहा हूं सेम टू सेम करके बताना जरा जल्दी से चलिए साधरन ब्याज पर तीन वर्सों में मूलधन 15 प्रतीशत बढ़ जाता है उसी दर पर 15 लाख रूपे पर तीन वर्स बाद लगबग कितना चक्रवद्धी ब्याज मिलेगा जल्दी से इसका अंसर बता दो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि सबका अंसर सही आएगा चलिए ओ मेरे सांथियों जल्दी से बताओ फिर साही भी सुनाओंगा तुम्हें दस वाला समझ लो दोस्त नो भी समझ में जाएगा ना मनीश दस वाला समझ लो सेव में दस वाला भी ठीक है यहां तीन साल की बात कर रहा है बहुत चलिए देखो जड़ा बड़े प्यार से आपसे वो बोल रहा है कि तीन वर्स में ना तीन वर्स में जो साधरन ब्याज है उसके करण जो मूलधन बड़ा वो कितना परसेंट बड़ा 15 तो ब्याज की दर क्या होगी बोल सर एक वर्स की बात कर लो तो ब्याज की दर पता चल जाएगी एक वर्स की 15 में तीन से भाग लगेंगे 5 परसेंट मत अगर तीन वर्स की वो बात करें तो यह होता है हमारा 3A प्लस 3B प्लस C इसलिए लिखवा है मैंने यह आपको 3A प्लस 3B प्लस C, very good Monika, very good 3A प्लस 3B प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पर C हो जाएगा तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, A निकालेंगे तो A जो है वो 15,00,000 का कितना परसेंट है? 5% है, कितना हो जाएगा A आपका, यह cancel हो गया 15,75, तो 3 गुणा कितना हो गया? 75,000, यह होगा, ठीक है B क्या है, बोले सरे B जो यह 75,000 आया ना A यह A है आपका, ठीक है 15,00,000 का 5% B क्या है, तो B इस 75,000 का कितना परसेंट है? 5% है आप इसे निकालेंगे कितना हो गया? 75,35, 25, यह हो जाएगा टोटल, 3,750, यह कितना हो जाएगा? 3,750, तो B हो गया 3,000 कितना? 3,750, बले सर, C क्या होगा? तो C होता है जो B आया ना 3,750, इसका भी कितना परसेंट? 5% इससे यह कैंसिल कर लो 375 में आप 5 का गुणा करोगे तो आएगा 1875 और 10 का भाग लगाओ तो 187.5 तो यहाँ पर 8 हम कर लेंगे कितना? 187.5 अब आप इनका गुणा करोगे तो यह कितना हो जाएगा? दोस्तों 2,25,000 के सम्थिंग यह हो जाएगा उसके बाद यह कितना होगा? आपका 3,9,7,7,9,21,1,5,3,15 यह हो जाएगा 11,250 और यह 187.5 जब आप इनके जोडेंगे तो यह जाएगा आपका टोटल 2.36 लाग तक जोड़ के देखना ज़रा इसे कितने पर जाएगा 2.36 लाग तक जो कि ओप्सन नंबर C आपका क्या होगा? आंसर होगा जिनने भी C बताया I am proud of you बंदना तनुजा उमा गुरुजर शाशी दोहरे चलिए नीतु वर्मा वेरी गुड जिनने जिनने भी C बताया वेरी गुड भाई सोरव मौनिका प्रजापती चलिए बाकी तो सभी क्या पता क्या अंसर लगा रहे हैं खेल कर दो जड़ा वीडियो को नीनारी सभी को तुम्हें करें गरीब हो चलिए जिनने भी C बताया वेरी गुड चलते हैं अगले खुबसूरत सवाल की और पहतरीन सवाल आपके स्क्रीन पर यदि तीन वर्सों में साधरन ब्याज पर मूलधन 18 प्रतिशत बढ़ जाता है तो उसी दर पर तीन साल में 25 रुपे पर अरजित चक्रवद्धी चलिए अगर वो नहीं आता है और यह आशा कर रहे हो यह उम्मीद कर रहे हो कि नोकरी लग जाए तो कोई बात की नहीं फिर ठीक है चलिए अगरा खुबसूरत सवाल 8000 रुपे का 10% वार्षिक ब्याज की दर से अवाया सवाल देखो 10% वार्षिक ब्याज की दर से एक सही एक बटे दो वर्स का चक्रवद्धी ब्याज क्या होगा जबकि ब्याज प्रती 6 माही देए हो शुरुवात के दो तीन सवाल फिर से सरल फिर हम 6 माह की भी बात करेंगे चार माह की भी बात करेंगे 9 माह में भी हिसाब करवाएंगे और 7 महीने में भी हिसाब यहाँ पर हम करवाने वाले ठीक है अब देखो आपको यह समझ लेना है यहाँ पर आपको रटना नहीं है वो बोल रहा है ब्याज की दर कितनी हो छे माही हो मतलब ब्याज छे माही देई हो सुरी छे माही देई ब्याज है अगर छे माहा की वो बात कर रहा है देखना ध्यान से कितने माहा की बात कर रहा है छे माहा की तो छे माहा की अगर हम बात करें एक साल मे 12 माह होते हैं, कितने माह होते हैं एक साल में 12 माह, और 6-6 माह के कितने टुकड़े हो सकते हैं, बोले सब 2 टुकड़े हो सकते हैं जब 1 साल के 2 टुकड़े आप कर रहे हैं ये practically समझ लो इस बात को ऐसा रटना मत, कि 6 महीने का बोले तो दर में 2 से भाग लगाएंगे, समझ को दूगना करेंगे ये नहीं रटना है, क्योंकि वो 5 महीने का भी बोलता है मतलब कितने साल बनेगे? 2 साल यहांपर बनेगे अगर आप साल के 2 टुकड़े करना है तो दर के भी 2 टुकड़े करना है 10 की दर थी तो पहले छह महीने के लिए 5 मिलेगी और دूसे 6 महीने को भी कितनी मिल जाएगी ये बात आपको समझनी है दूसरी बात एक और समझे आप अगर उसने बोल दिया 4 माह का कितने माह का बोल दिया दोस्तों 4 माह का बोल दिया और मान लिया यहाँ पर 15% rate of interest है 10 भी हो सकती 15 भी हो सकती 15% अगर है तो 12 माह जो है उसके 4-4 माह के कितने टुकडे होंगे दोस्तों 3 टुकडे होंगे अगर 12 माह के आप 3 टुकडे कर रहे हैं तो 15% के भी 3 टुकडे करो यहां होंगे 55% के इतने परसेंट के होंगे दोस्तों 55% के तो जितने टुकडे साल के होते हैं उतने ही टुकडे हम क्या कर लेते हैं दर के कर लेते हैं उतने ही टुकडे हम किसके कर लेते हैं दोस्तों दर के कर लेते हैं यह बात आपको ध्यान रखनी है रटना नहीं है कि चार माह होगा तो दर में भाई साल में हम गुणा कर लेंगे तीन का और दर में भाग लगाएंगे तीन का एसा मतरट नाव ठीक है क्योंकि आगे पांच माहा की भी बात होगी जी रविन सिसो दिया जी बिल्कुल आपका नाम ले लिया गया है अब देखो यहां पर अगर बात हो ना फिर से वह खुबसुरत बात बोल सकता है कि वाई साथ इस बार तीन महीने में हिसाब करना है तीन महीने में हिसाब करना है अगर तीन महीने में हिसाब करेगा ना मेरे म 9 10% तो इसके भी 4 टुकडे करेंगे पांच-पांस के चार टुकडे हो जाएंगे अगर 10% disfrut होती तो हम इसके भी चार टुकडे करते दस बेटे चार डिमेटे चार और चारो जगे कितना ही मिलते दज बेटे, चार होते हैं, समझ पारे हैं आप बात को, तो इस तरीके से आपको करना है, सर क्लास कंटीनिव क्यों नहीं होती, कंटीनिव ही होगी क्लास है न, वो तो बीच में दो-तिन दिन का उफ कर दिया था, टेकनिकली समस्याओं की वज़े से कुछ, बाकी कंटीनिव हो चलिए, तो यहाँ पर इस तरीके से आपको करना है, अब देखो अगर उसने क्या किया, महनलो ऐसा बोल दिया कि धाई साल है, कितने साल है, धाई साल है, और दस महीने के हिसाफ, दस महीने पर वो हिसाफ कर रहा है, तो धाई साल में कितने महीने होते हैं, बोले सर धाई साल तो आपको 10 महीने के हिसाफ से फिर rate of interest निकालनी होगी ध्यान रखना अगर 12% rate है वारसिक मतलब 12 महीने की 12% तो 10 महीने की कितने percent आईगी 10% तो यहां भी 10% मिलेगा यहां भी 10% और यहां भी कितना हो जाएगा 10% तो इस तरीके से आपको इनको याद रखना है इस तरीके से पर 10% वार्सिक ब्याज की दर से एक सही एक बटे दो वर्स का एक सही एक बटे दो वर्स मतलब कितने महीने हो गए 18 महा हो गए कितने माह हो गए 18 माह है ना आधे-आधे साल के 3 साल बन जाई है तो चक्रवद्धी ब्याज क्या होगा जब कि ब्याज 6 माही दे हो मतलब 6-6 महीने में हिसाब कर रहा है 18 माह के टुकड़े 6 महीने के कितने होंगे 6-6 और 6-3 टुकड़े होंगे अगर वारसी खे और हर 6 महीने हिसाब कर रहा है तो आपकी दर कितनी हो जाएगी वोंदा सब्सक्राइगी 5 पर जाएगी 5%, क्योंकि 12 महीने की 10% है तो 6 महीने की कितनी होगी 5%, मतलब यहाँ पर पेले 5% मिलेगा, फिर 5% हो, फिर 5%, यहापर 6-6 महिने के साल हो गए, अब ध्यान दखा, तो अगर 3 साल की वो बात कर रहा है, 5% के हिसाब से तो आप क्या करेंगे, 3A प्लस, 3B प्लस कितना, C, A क्या होता है, दी गई रासी का 5%, 8000 का 5% निकालोगे, तो कितना निकलेगा, 400, B क्या ह होता है, A का 5%, तो B आप निकालोगे, इसका 5% तो कितना होगा, 20, और C होता है, B का 5%, 20 का 5% निकालोगे, एक, तो 4T या 1200, प्लस हो गया, 60, धन 1, आंसर आएगा, कितना, 1261, तो यह आपका क्या रहेगा, आंसर होगा, तो थोड़ा सा कॉमंसेंद लगाना, आपने क्या किया दर को आधा कर लिया, क्योंकि 6 महीने के 2 ही साल बनते हैं, एक साल में से, जब एक साल 12 महीने की दर 10% है, तो 6 महीने की कितनी होगी, 5% होगी, टोटल यहाँ पर वो 3 साल की बात कर रहा है, 6 महीने के 3 साल होगा, अब इस बर, 3 साल की वो बात कर रहा है, 18 महीने की बात कर रह पर 20 प्रतिशत वार्षिक व्याज की दर से 9 महा महीने का चक्रवध्धी व्याज क्या होगा अब देखो वो 9 महीने की बात कर रहा है और 12 महा का जो उसने यहां पर रेट दे रखा वो दे रखा 20% ठीक है यदि व्याज 3 मासी को अब 3 महीने 9 महीने के की महीने की 10% से बाते वह गया 5% तो 5% फिरसे दर हैं फिर से 3 साल बन रहे हैं कितने साल बन रहे हैं यहांपर 3 साल बन रहे हैं तीन साल की 5% के हिसाब से अगर आप यहां पर ब्याज निकालोगे तो वही होगा 3A plus 3B plus C 3A A का मतलब क्या होगा देखो यहां लिख देता हूँ 3A plus 3B plus कितना C 3A A मतलब 5% किसका 24,000 का कितना निकलेगा 1200 B मतलब 1200 का 5% कितना निकलेगा यहां पर 120 का आदा 60 C मतलब 60 का 5% 6 का आदा कितना हो जाएगा 3 तो यह हो जाएगा 3600 plus कितना 180 plus कितना 3 जोडोगे से तो 3600 कितना होगा 83 होगा जोकि option number कौन सा है आपका B है आपकर option number कौन सा है दोस्तों B है आपकर चलिए अगला खुश्चूरा सवाल आपकी स्क्रीन पर तिमाही आधार पर एक वर्स में प्रती वर्स 40 प्रतीशत की दर से 80,000 रुपयों का अरजित चक्रवधी ब्याज क्या होगा अब वो 40% की रेट दे रहा है से कैंसर करेंगे 10 बार मतलब 10% और अगर वो 12 माह में हर 3 माह में हिसाब करता है तो कितनी बार हिसाब करेगा अगर 4 साल का व्याज निकालोगे न दोस्तों अगर 4 साल का व्याज निकालोगे तो मैंने आपको पताया 4A प्लस 6B प्लस 4C प्लस D ये आपको याद रखना जल्दी आ जाएगा ठीके A क्या है बुले सर A जो है वो 10% किसका दी गई रासी का आप 80,000 का 10% निकालेंगे 8,000 निकलेगा प्लस B क्या है तो 6 गुणा B, B है 8,000 का 10% कितना आएगा 800 C क्या है तो 800 का 10% है 4 गुणा कितना हो गया 80 D क्या है तो इस 80 का 10% है कितना हो गया 8 तो यह हो गया आपका 32,000 प्लस 6,800 6,800 मतलब 6,800 प्लस हो जाएगा 32 मतलब 320 धन कितना 8 इनको जोड़ोगे ति हो जाएगा 800 और 300 यहाँ पर कितना 1120, 1128, 36,128 तो option number B आपका क्या होगा यहाँ पर answer होगा option number B आपका क्या होगा answer होगा calculation आपकी अच्छी होनी चाहिए समझ रहे हो बात को आप calculation आपकी अच्छी होनी चाहिए option number B आपका क्या होगा यहाँ पर answer होगा अगला खुबसुरा सवार आपकी screen पर 2480 का 6,1,4% की दर से 2 वर्स 33 दिन का चक्रवधी ब्याज क्या होगा इसका answer बतादो जल्दी से क्या होगा भई 2 वर्स 73 दिन का चक्रवधी ब्याज क्या होगा अब देखें आपको क्या करना ध्यान रखना 2480 रूपय उसने दे रखे हैं डर दे रखी है 6,1,4% और वो पूछ रहा है कितने साल का 2 वर्स और 93 दिन का अब जब भी सही बटे में आपको rate दिखे न ऐसे तो इसमें आप ध्यान रखना हमेशा और हमेशा इसको change कर ले ना fraction में 6 चोवीस और 25 बटे 4% अगर मैं इसे fraction में change करूँगा तो 25 बटे 4 और यहां पर आजाएगा क्या 100 25 चोखे 100 तो 1 बटे 16 मतलब आप दर की जगे हम कितना लिखेंगे 1 बटे 16 लिखेंगे एक बेटे 16 निकालेंगे राशी का वो बोल रा है दो वर्ण और 73 दिन का बोल रहा है तो डरना मत आप दो वर्ण तो पूरे होंगे और 63 दिन साल का कितना भाग होते हैं तीनटर आप 365 में भाग लगाऊँगे 23 से तो 5 भाग होते हैं मतलब यह एक बटे 5 साल की बात कर रहा है किसकी बात कर रहा है दोस्तों एक बटे पांच साल की यहां पर बात कर रहा है कि मैंने ठुकना डुकना भाई, एक साल में 365 दिन होता है, एक साल में कितने दिन होते हैं, 65 जी मनोज जी बोलें, भाई, क्या समस्य आपकी, एक साल में 365 दिन, तो 73 दिन के टोटल वर्स बनेंगे, एक बटे 5 वर्स, ठीक है, चलिए, 2 वर्स, 2 माह और 13 दिन, ऐसे नहीं करना है न, एक बटे 5 वर्स निकालूंगा, तो भी आज कितना होगा, 2A प्लस B, तो दो गुणा, ए क्या है, बोले सर, ए जो है, वो 2480 का कितना है, रुकना, अलग से निकाल लेते हैं, ए जो है, वो 2480 का कितना परसेंट है, कितना है, बोले सर, वो है आपका, एक बटे 16 है न, परसेंट को इसमें भाग लगाओगे तो यह आपका कितना निकलेगा यहाँ पर एक बार फिर यहाँ पर बच जाएगा आपका चार तो दो बार फिर 16 ठीक है बारा सो कितना हो जाएगा यह असी हो जाएगा यह कितना होगा बारा सो असी होगा फिर बी निकालोगे तो वह बारा सो असी का कितना ठीक है यह कितना हो जाएगाँ आपका 80 हो जाएगा तो यह हो गए आपका ब्याज यहाँ पर टूए प्लस बी मतलब दो गुणा 1280 प्लस ब कितना है असी है बारा सो असी में दो का गुणा करोगे 2560 और 80 उसमें जोड़ोगे तो 2640 तो यह तो हमारा ब्याज निकालना एक बटे 16 के हिसाब से तो 2A प्लस क्या कर लेंगे हम B कर लेंगे पहले साल A होगा कुल रासी का एक बटे 16 बी होगा जो आया उसका एक बटे 16 तो ब्याज कितना हो गया 2640 हो गया अब देख रहा हम चलो नहीं करता हूं डिलिट 2640 तो दो साल का ब्याज आ गया ठीक है अब बचा कितना वर्स एक बटे पांच वर्स इसके लिए दर क्या होगी बोले सर दर होगी इसके लिए एक बटे सोला का भी कितना करेंगे आप एक बटे पांच मतलब दर होगी एक बटे कितनी असी इतना ब्याज ओर मिलेगा एक बटे असी हमें किस पर मिलेगा बोले सर वो धन पर भी मिलेगा इस ब्याज पर भी मिलेगा ये सब हमें एड करना पड़ेगा थोड़ा सा कैलकुलेटी सवाल है 2,640 रुपे हमें ब्याज पेले मिल चुका है उसके बाद यहाँ पर 20,480 पर 1,80 ब्याज और मिलेगा 1,80 ब्याज और मिलेगा उसके बाद यहाँ पर 2,640 का भी कितना ब्याज हमें मिलना बाकि है 1,80 ब्याज मिलना बाकि है तो यहाँ पर यहाँ हो जाएगा 8 से 8 kyancil 8 senza से कैंसिल कारोगे चो 24 और कितना हो जाएगा 24 और उसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे इसको cancel करेंगे तो 8 से कैंसिल होगा कितने बार 8 2 1 16 85 48 48 ठीक है तो टोटल को जा्याइब 2640 फिर 156 और कितना इनको आप जोड़ेंगे 6-3-9, 9 option में एक ही जगे दिख रहा लेकिन फिर भी जोड लेते हैं, 5-4-9, 9-3 हो गया कितना, 12-6-2-8-9, 29-39, 2929 आपका इसका क्या होगा, answer होगा, 2929 इसका आपका क्या होगा, answer होगा, एक बार ओर समझ लो पूरे सवाल को, उसने दे रख्या इतन 25-4% मतलब 25-4-100, इससे cancel कितनी बार, 4 बार तो कितना हो गया, 1-16, मतलब आपकी rate of interest कितनी है, 1-16 है, धन बढ़ेगा किससे, 1-16 के हिसाब से, समझ लो भाई, जिसको समझ में नहीं आया, 2 साल का भी आज पहले निकाल लो, आप 73 दिन की बाद बाद में कल लें, देखो 73 दिन जो होता है, वो होता है, 1-5 साल, कितना साल होता है, 1-5 साल, क्योंकि 33 से कितनी बार cancel होता है, 365, भाई, एक साल में 365 दिन होते हैं, तो 73 दिन के कितने साल बनेंगे, 93 बटे 365 करोगे, 1-5 स तेकले साल निकालेंगे हो एकverted तो यह इसके लिए हम्ने दर निकालıldी इसको बाद में देखे आपको व्याज निकालना पड़ेगा तो दो साल का ब्याद निकालेंगे ए जो होता है वो होता है मूल रासी पर ब्याज इसका एक बटे सोला निकालना पड़ेगा सोला आप यहां से निकालेंगे एक बटे सोला तो यह कितना आया था हमारा भी भी वाकी है इस 73 दिन के लिए रेट हमारी है एक बटे 80 एक बटे 80 से इस धन पर भी ब्याज मिलेगा और इस ब्याज पर भी क्या मिलेगा हमें फिर से ब्याज मिलेगा तो देखो ज़रा आप अब यहां पर आप क्या करेंगे 20,480 रुपे पर कितना निकालेंगे पहले एक बटे 80 निकालेंगे 20,480 पर कितना निकालेंगे एक बटे 80 यहां पर निकालेंगे उसके बाद 2,640 पर भी कितना निकालेंगे एक बटे 80 निकालेंगे और पहले हमें भी आज कितना मिल चुका ह इस तरे इनको solve करने के बाद आपका अंसर कितना आएगा 2930 अगर फिर भी समझ में नहीं आया है फिर भी नहीं आया है तो इसको बाद में देखना आप आराम से इत्मिनान से शांती से देखना मैंने दो बार इस चीज़ों को समझाया है अगला सवाल है आपके स्क्रीन पर 25 हर की राशी पर 12 प्रतिशत प्रती वर्ष की दर से दो वर्षों के लिए चक्रवद्धी ब्याज क्या होगा यदि ब्याज प्रती आठ महीने पर संयोजित होता है जल्दी से बताओ इसका अंसर क्या होगा संख्या लगातार यहां पर कम होती हुई तवालों की सर जब दर फ्रेक्षन में दी होती है तो जी फ्रेक्षन को आप फ्रेक्षन में ही बदल लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा है ना चलिए देखो भई 25 रुपे की रासी है बारा प्रतीशत प्रती वर्स की दर से दो वर्सों के लिए चक्रवद्धी ब्याज क्या होगा यदि ब्याज प्रती आठ महीने पर सही होता हुई अब देखो यहां पर उसने चाल चली ना वापस आठ महीने की वह बात कर रहा है कितने महीने की बात कर रहा है आठ महीने की जी मोटिवेशनल थोड़ भी सुनाएंगे थोड़ा साप वेट करें जरा बीस कोशन तक तो पहुंच जाए पहले आठ महीने की वह यहां पर बात कर रहा है दोस्तों कितने महीने की बात कर रहा है आठ महीने की तो आठ माह की यह बार टूकड़े होंगे यहां पर दर उसने दर रखी 12% पर सब्सक्राइब अगले 8 कि विल्या वुणार की यहां तेन साल हो गई और 8% कि क्या हो गला यहां कैने Also City कितने कितने पर 25.000 पर कितने पर 25.000 yeah रुपए हुए बहुत करने बीचिंद में यहां करके अगर निकालोगे तो 3A plus 3B plus क्या करेंगे C 25 हर का 8% निकालोगे तो 3 गुणा यहां पर कितना हो जाएगा दोस्तों 22,000 25 हर का 8% कितना निकलेगा 2000 फिर 3 गुणा 2000 का 8% अगर आप निकालोगे तो यह होगा कितना 160 प्लस फिर C इस 160 60 का अगर आप 8% निकालोगे तो 160 इंटू 8 बटे अगर 100 हम करेंगे, 16 अठे कितना होगा 128, तो 12.8 कितना निकलेगा 8, आपको यहाँ पर ब्याद जोड़ना है, यह होगया 6000, प्लस यह होगया 480, प्लस यह होगया कितना 12.8, तो 6000 में 480 and 12.8 को हम एड करेंगे, यह हो गया 8, यह हो गया आपका कितना, 2, 8 और एक कितना हो जाएगा, no, और यह हो गया 4, यह हो गया 6, 3492, 8, मतलब लगबग 6493, option number C आपका क्या होगा, right answer होगा, very good, very good, option number C आपका क्या होगा है, आपर, right answer होगा, भाई, चेप्टर इतना शांदार है, जिल निरा लोगों से, चलिए, देखो, समझाने की कोशिज में बहुत अच्छे तरीके से कर रहा हूँ, अगर नहीं आया ना, समझ में, तो भी पीछे करके देखना जरा सवालों को आप, अच्छे से समझ में आएगा, सभी चीज़ें समझ में आएगी, ठीक है, टेंसन ना लिया करो तुम, टें हुद ही ज्यादा खुबसूरत, बीस हजार रुपे की राशी का निवेश, पंदरा महीने में, दस प्रतीशत, प्रती वर्स के हिसाब से, छे माही में किया जाता है, ठीक है, छे महीने की ब्याज दर्हें आपर ध्यान लखना, तो पंदरा महीने के अंत में लगबग प्रत करना पड़ता है, उसके लिए, ओ मेरे सांथियों, बीस हजार रुपे की राशी का निवेश, पंदरा महीने में, दस प्रतीशत, प्रतीवर्स के हिसाब से, छे माही किया जाता है, पंदरा महीने के अंत में, लगबग प्रतीशत लाव कितना होगा, अगर वो दस परसेंट प्रतीशत की बात कर रहा है, मतलब बारा महा के लिए, उसका जो ब्याजदर है, वो कितना है, दस परसेंट है, इस बार छे माह में हिसाब कर रहा है, वो कितने माह में हिसाब कर रहा है, मित्र, छे माह में हिसाब कर रहा है, तो छे माह के लिए, जो rate of interest होगी, वो कितनी होगा 12 माह बचे कितने माह तीन माह का हिसाब अलग से होगा जब 6 माह के लिए रेट 5% है तो इसके लिए तो 5% हो जाएगी इसके लिए भी 5% लेकिन 3 माह की रेट क्या होगी 5% का आधा मतलब अब ध्यान से देखना पेले साल आपको 5% भी आज मिला है दूसरे साल भी 5% यह छेचे माह के साल होगा इस बार ध्यान रखना पेली बार 5% दूसरी बार 5% तो तो टोटल यहाँ पर पेली बार 5% दूसरी बार 5% फिर 5 का भी 5 मिलेगा ना इसका तो यह हो जाएगा 0.25 भाई अगली बार 2.5 मिलेगा तो प्लस में करेंगे 2.5 तो 12 पॉइंट कितना हो गया 75 लेकिन एक बात ध्यान रखना जो 10.25 मिल चुका है उसका भी 2.5% आपको वापस से भी आज मिलना है इसका भी निकालोगे तो लगबग ये 10 और 12 और 12.5 के आगे पहुंच चुकी है और ये नि कि चलिए सवाल बड़ा खूबसूरत था फिर से देख लो जगा एक बार और देख लो ओ व्हमेरे मितनों एक बार देख लो बीस अजार की धरनाशी पर 15 महीने में 10% पतिवर्स के हिसाब से 6 म Aph ही उसाब कर रहा है आप 15 माह है और हर 6 महा है मैं यहाँ मढआ के लिए गहीं 5 माहा के लिए 5 महां बचे कंधेंद साथ consensus में पॉक्याज पनेंगा चीण महा के लिए फीनस इताधा करोगे सब्सक्राइब मौने में 5% बैंच bar लेकिन इस परसेंट का 5 नेगा मतलब 25 तो यह 12 महिने की अगर हम बात करें तो यहां पर टोटल सरेंक हमें दो 5 परसेंट लेकिन यह 2.5 परसेंट ब्याज जो है न वह इस वाले ब्याज पर भी ब्याज बने गए एकijo तो प्लस करना पड़ेगा 10.25% का भी 2.5% समझ रहो बात को तो ये भी आपको परसेंटर निकालना होगा तो टोटल लगभग कितने के में जाएगा 13 में जाएगा तो option number C आपका क्या होगा सही होगा जी कमेंट बॉक्स बिल्कुल सांत है आज बिल्कुल शांती ही रहने वाला है ठीक है चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पर पचास हजार रुपे की राशी को 19 महीनों के लिए 24 प्रतीशत वार्शिक चक्रवद्धी ब्याज की दर से निवेश किया जाता है जो प्रतीश साथ महा में सईयों जीत होता है 19 महीने के अंत में प्रतीशत लाव दस्मलों के तीन इस्थान तक बताईए जल्दी से बताओ जरा 19 महीने के बाद प्रतीशत लाव क्या होगा मेरे मित्र हर साथ महीने में हिसाब कर रहा है आपर हर साथ महीने में हिसाब कर रहा है ठीक है हर साथ महीने में हिसाब कर रहा है देखो जरा 19 माह हैं और अगर हर साथ महीने में हिसाब करेगा तो पेले साथ महा में हिसाब होगा फिर अगला हिसाब कब होगा साथ महा में साथ साथ चवदा फिर पांची महा बचे तो पांच महा में हिसाब हो जाएगा उसने रेट माहा की कितनी होगी, साथ माहा की होगी, देखो बारा का डबल हो रहा है, चोवीच, साथ का डबल कितना होगा, चवदा, एक माहा की दो परसेंट, तो साथ माहा की चवदा परसेंट, मतलब यहाँ पर पर आये तो 14% मिला लेकिन इस 14 का भी 14 मिलेगा जो कि होगा वन पॉइंट कितना 96 ठीक है तो टोटल यहां पर कितना हो चुका 14 ए से ही है तो यहां पर आ जाएगा पॉइंट कि सकió ठीक है यह हो जाएगा टू पॉइंट नाइन नाइन सिस्क्स सो टोटल भी आज कितना हो गया 39р Rachel फिर आपका कितना होगया यहां पर 10 और उसके बाद कितना मिला है ।उ पॉइंट 9 9 6 ठीक है तो यह होगा 6 9 6 15 का 5 9 9 18 9 पोइंट लगाएंगे 9 2 11 का 1 2 2 कितना होगा 4 41.956 option number D आपका क्या होगा सही होगा एक ने भी नहीं बताया बड़े अफसोस की बात है चलिए option number D एक ने भी नहीं बताया बहुत अफसोस की बात है भई तो यह था आपका question number 18 साथ महा का भी हिसाब करवा लिया देख लो से कितने महीने का हिसाब करवा भई साथ महीने का भी हिसाब करवा लिया सोचो आप है सरल सवाल चलिए अगला खुबसूरत सवाल आपके स्क्रीन पर यदि 10 प्रतीशत सर आज के सवाल बहुत कठिन है कुछ समझ में आ रहा है बहुत कुछ समझ में नहीं आ रहा है जी आप डबल से इस वीडियो को देखेंगे तो सभी चीज़ें आपको समझ में आईगी अभी जितना आपको समझ में आ रहा है उतना समझने की कोशिश करो मुझे पता है डोस लोज बहूत हेवी हो चुका है ठीक है ये मैंने गल्ती कर दी सवाल सामिल करवा के तौर सरल नहीं है ये इतना सरल नहीं है सरल नहीं है इतना कठिन नहीं है अगर सोचोगे ध्यान से अगर ध्यान से सोचोगे सई तरीके से सवालों को देखोगे आपका अच्छा होगा तो तरीके से कर पाऊगे ठीक है देखो जरा यदि 10 परसेंट प्रतिवर्स अर्द व्यार्शिक सहयों जीत डेड़ वर्स का चक्रवद्धी व्याज कितना है याँ पर 2522 है तो मुल्धन क्या होगा अब लोग सरल सवाल आ गया जल्दी से बता दो इसका अंसर क्या होगा इसका अंसर बता दो तुम तो क्या होगा भाई ओ मिच्रों इसका उट्टर बताओ सो लोगों की संख्या हो चुकी है बहुत कम बहुत बढ़िया सवाल ऐसे सामिल किया तुम्हें सरल सरल सवाल पढ़ाओ बड़ मज़ा आते हैं ठीक है इसका बता दो अंसर सरल है यह तो जल्दी से बताओ और संख्या बढ़ाओ जराओ प्यारे गरीब विद्यार्थियों म कल आराम से समझा दूंगा मैं तरीके से इसका रिवीजन कर लेना है एक बार आप ठीक है 20,000 चलो देखते हैं क्या होता है 20 तो कलो आज कम्प्लीट बीस अब देखो इसे में आपको क्या करना है 10% वार्षिक दी उसने और वो अर्द वार्षिक रूप से सहंजित कर रहा है 12 माहा की अगर उसने दर दे रखी यहां पर कितने परसेंट 10 तो 6 माहा की यहां पर कितनी हो जाएगी चे माहा की कितनी हो जाएगी 5% चे महीने की बात कर रहा ना वो अर्द वार्षिक मतलब 6 महीने 6 महीने की दर कितनी हो जाएगी 5% अगर 5% दर है तो इसे fraction में चेन करेंगे कितना होगा एक बटे 20 और 6 माह से डेड़ साल है आपके कितने साल है देर साल 15-18 महिने तो कुल कितने भाग होंगे टीन भाग मतलब तीन साल की बात होगी यह पर ठीक है एक भटे 20 में अगर हम तीन साल की बात करेंगे तो आपने मान लिया कि धन जो है वो 20 की घाथ 3 मतलब 8000 है दो साल की बात करें तो इसकी घाथ 2 लगा ले ना तीन साल की बात करें तो इसकी घाथ कितना लगा ले ना 8000 अगर धन है और एक बटे 20 के हिसाब से अगर ब्याज बन रहा उसके बाद यहाँ पर B जो होगा दोस्तों B होगा इस 400 का कितना 1 बटे 20 जो की कितना होगा 2 से cancel करेंगे कितनी बार 20 बार और C होगा इस 20 का भी कितना 1 बटे 20 मतलब यह कितना होगा 1 तो A आ चुका है आपका कितना 400 सो वी आपका आगया यहांपर टीन गुना वी कितना हो गया वीज और ची आ गया आपका एक तो चारती याँ 120 यह वगया 60 61 Giants से देखना आठ औरम हैं ने धनरासी बानी कितना हो गया 1261 से थांसे कितना हो मैंने यहाँ पर जो धनरासी है वो एक बटे 20 इतका fraction आया था उसका घात 3 लगाया घात 3 क्यों लगाया क्योंकि 3 टुकड़े हो रहे हैं यहाँ पर तो 8000 मान ली उसका ब्याज निकाला तो मेरा जो ब्याज आया वो आया 1261 तो 1261 यूनिट की जो value है वो value है बरावर में किसके 2522 के क्योंकि उसने ब्याज इतना दे रखा है अपना ब्याज तो इतना निकल रहा है तो एक यूनिट की value 2522 बटे कितना हो जाएगा 1261 कितनी बार कैंसील होगा यह दो बार कैंसील होगा तो एक यूनिट बरावर 2 आपने धन कितना माना था 8000 तो 8000 यूनिट बरावर कितन बिल्कुल सही है जिनने भी सी बताया बिल्कुल सही है उनका अंसा चलिए चलिए सही है बिलकुल को सर जी कौन सा गुष्सा निकाल रहा है ओ मित्रों चलिए अगला खुबसूरत सवाल बहुत ही खुबसूरत है ये तो जल्दी से बताओ भाई क्या अंसर होगा दो वर्स चे माह का चक्रवधी ब्याज कितना होगा तोला सही दो बटे तीन पर्शेंट यहां पर दर दे रखी उसने और वार्सिक बोल रहा है इस बार तो छे महिने में हिसाब नहीं करना है सबली सवाल है सोला सही दो बटे तीन पर्सेंट अगर इसको आप फ्रेक्शन में चेंड करोगे तो आज तो सुपर से भी उपर जा रहा है जोती तिवारी जी आपका स्वागत है तो एक बटे छे के हिसाब से ब्याज बनेगा पहले दो साल का ब्याज आप निकालेंगी तो दो साल का ब्याज क्या होता है तो एसको निकालेंगे लए निकालेंगे चला Top 16 मा पल्याज करेंगे हम सीमास की जीए इक साल की दर अपनी एक बटे JOHN की होगा और एक बटे 6 का आधा करेंगे हम तो एक बटे कितना होगा यह बारा होगा यहां पर ठीक है तो दो एक वर्स की हमारी दर है एक बटे 6 6 मा की दर कितनी होगी एक बटे 12 यह बारा बाद में काम आएगी ठीक है एक फिर चार फिर चार और डबल जीरो 14,400 फिर 14,400 का निकालेंगे यहां पर कितना एक बटेचे जिसका कैलकुलेसन अच्छा वो जल्दी कर पाएगा सवाल को चलिए ओ मेरे मित्रों 120 की संख्या कर दी तुमने क्या बात है क्या बात है मतलब तुम आज क्लास बंद करने का मना कर रहे हो मैं तो सोच रहा था कि चुटी कर दूंगा अब मेरे को फाइदा हो गया कम हो गई संख्या तो फिर 113 हो गया अब देखो 14,400 में 6 से आप भाग गई तो 2A प्लस B की वेल्यू कितनी होगी तो 2A प्लस B की वेल्यू होगी इसमें गुणा कर लो 2 का और प्लस कर लो इसे 14,400 गुणा 2 28,800 28,800 प्लस 2400 जोडोगे तो यह हो जाएगा कितना 31,200 यह तो ब्याज आपका आ चुका है कितने साल का दो साल का लेकिन 6 महीने का ब्य 89,400 का कितना निकालेंगे एक बटे बारा और जो ब्याज पीछे मिल चुका न आपको 31,200 उसका भी कितना निकालना है आपको एक बटे बारा निकालना है 86,400 का एक बटे बारा निकालोगे तो 12,784 होता है और फिर यहां बच जाएगा कितना 2,12,24,72 आएगा यह तोटल और यह आप निकालोगे एक बटे बारा तो बारा दोना चुवीस और यह कितना हो जाएगा आपका बारचंग बहुत तर ठीक है 26,000 कितना आ रहा है 24,000 बचे का कितना है यहां पर यह चाथ बहुत तर ठीक है तो बहुत तर सो ब्याज यह मिला फिर 26,000 यह मिला और पेले मिल चुका है 31,200 31,200 प्लस बहुत तर सो पुर 26 अगर कैलकुलेसन नहीं करोगे तो कहां से आएगा भाई अंसर जीरो जीरो छे दो आड़ दो डस यह हो जाएगा एक और एक दो साथ दो नो नो दो ग्यारा तीन और एक कितना होगा चार एक तालीस हजार रुपे आप्सन नंबर ए आपका क् सबी बता रहे हैं यहां पर C, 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 वारे गरीबों, C, जिनने A बताया, very good, जिनने A बताया है, पौध बढ़िया, बहुत शान्दर, सबकी हालत बस सूरत हो गई, तो A यहां पर आंसर होगा तो ब्याज तो निकालना पड़ेगा, अगर नी निकालोगे तो कैसे मजाएगा ठीक है, चलिए, तो 41,000 आपका क्या होगा यहां पर आंसर होगा, अगला खुबसूरत सबार, 15 प्रतीशत प्रतीवर्स की दर से 2 सही, 1 बटे 2 वर्स के लिए 4,096 रूपे की राश्री चक्रवध्धी ब्याज क्या होगा, अगर ब्याज 10 मासिक रूप से सहयों जित होता है हर 10 महीने में वो ब्याज को सहयों जित कर रहा है मेरे मित्र, जल्दी से बताओ इसका अंसर क्या होगा, जल्दी बताइए, इसका अंसर बताइए जल्दी से, 10 महीने के हिसाब से सहयों जित कर रहा है ब्याज को, अब वो बोल रहा, धाई वर्स है, तो धाई वर्स जो है न पत्रा, अलो दस महा की अगर वो बात कर रहा है, तो दस महा का जो यहां पर rate of interest होगा, वह होगा 15 बटे 12 गुना कितना 10, ठीक है, 15 बटे 12 गुना कितना हो जाएगा यहां पर 10 हो जाएगा, आब इसे cancel कर लो, 3 से cancel होगा 4 बार 3 से cancel होगा 5 बार 2 से यहाँ पर यह cancel होगा कितनी बार 5 बार और 2 से cancel कितनी बार होगा 2 बार मतलब 10 महा की जो rate of interest होगी वो होगी 25 बटे 2% कितना होगा 25 बटे 2% और इसे fraction में change करूँगा ति होगा 25 बटे 2 गुणा 100 मतलब 25 चोके 100 तो एक बटे कितना परसेंट हो जाएगी 8% हो जाएगी rate of interest आप कितनी आगई यहाँ पर एक बटे 800 बटे परसेंट आओ fraction में कितना होगा एक बटे 8 तो एक बटे 8 एक बटे 8 तर क्लास बंद मत करो ठीक है ठीक है नहीं करना है एक बटे 8 के हिसाब से आपका ब्याज बनेगा अब वो बोल रहा है 2 सही एक बटे 2 वर्स तो टोटल धाई वर्स है धाई वर्स में कितने महीने होते हैं तीस महीने होते हैं अगर धाई वर्स में तीस ही महीने होंगे न तीस महीने अगर होंगे तो पहले दस माहा, फिर दस माहा और दस माहा, तीन बार दस माहा पर हिसाब होगा, तो एक बटे आठ, फिर एक बटे आठ, और फिर क्या होगा, एक बटे आठ होगा दोस्तों यहाँ पर, पहले होगा एक बटे आठ, फिर एक बटे आठ, और फिर क्या होगा, एक बटे आठ ह होगा क्योंकि एक बटे-8 के हिसाफ से यहां पर भ्याज मद रहा है तो 3 साल का 4,000 निकालेंगे 4,090 का कितना एक बटे-8 इसमें врем 8 से भाग लगाएंगी तो कितना आएगा यह 8 540, फिर 8 एकम 8, फिर बजी गया 8216, 512, फिर हम B निकालते हैं, तो 512 का कितना निकलता है, वो एक बटे 8 निकलता है, इसमें 8 से भाग लगाएंगे, 848 और 8 चोगबती 64, फिर 64 का एक बटे 8 निकालेंगे, तो कितना निकलेगा, यह 8 निकलेगा, तो यह A की वेल्यू, यह B की वेल्यू, और यह किसकी वेल्यू है, यहां पर C की वेल्यू है, 3A मतलब 3 गुणा 512, 3B मतलब 3 गुणा 64, और C मतलब कितना हो गया, 8, 512 में 3 का गुणा करोगे, तो 5 ती यह 1536, 64 में 3 का गुणा करोगे, तो 6 ती यह 18 और 4 ती यह कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा total यहाँ पर इनको add करोगे आप तो यह आना है 192 तो यह हो जाएगा यह हो जाएगा 1536 और यह 8 total जोडने पर यहाँ पर आपका सवार आएगा मेरे मित्र आंसर आएगा 1736 कितना आएगा 1736 option number B option number B option number क्या होगा B अभी तक सोया नहीं हूँ तो दो बार जी एन बोल चुका हो जी जी रविन जी दो बार जी एन बोल चुके हैं आप विरेन चलिए तो यह आपका 21 सवाल अब देखो 2 सवाल हुमवर्क में दे रहा हूँ समाप्त कर रहा हूँ ठीक है यह बताना आपको चलिए तो आज के लिए इतना ही काफी है बहुत बहुत धन्यवाद आपका यहां पर जुणने के लिए सितारों को आखों में महफूज कर लो बहुत दूर तक रात ही रात होगी मुसाफिर हो तुम भी मुसाफिर हैं हम भी किसी मोड पर फिर मुलाकात होगी कल फिर क्लास लगेगी है न ध्यान रखना कल में अच्छी क्लास लगेगी चलिए गुड नाइट